अमाउंट ऑफ मटेरियल कंज्यूम और सब्सक्रिप्शन, ये दोनों टॉपिक आज हम फिनिश करेंगे यहाँ पे, ठीक है। तो पहला है मटेरियल कंज्यूम और दूसरा है सब्सक्रिप्शन। तो है तो ये एनपीओ का ही, नॉट फॉर प्रॉफिट ऑर्गेनाइजेशन का, और पहले से ही ये टॉपिक मैंने करा रखा है आप लोगों को, लेकिन फिर भी एक बार फिर से ये दोनों टॉपिक कराऊँगी। इन दोनों टॉपिक से एग्जामिनेशन में फोर मार्क्स तक का अप्रॉक्सीमेटली पूछा जा सकता है इन दोनों टॉपिक से। तो मैं सबसे पहले आपको मटेरियल कंज्यूम समझाता हूँ क्या है, उसके बाद हम आगे चलेंगे। नॉट फॉर प्रॉफिट ऑर्गेनाइजेशन में बहुत सारे ऐसे मटेरियल्स रहते हैं जो जिनको कंज्यूम किया जाता है, जिनको कंज्यूम किया जाता है। जैसे मान लो कोई डिस्पेंसरी है, तो उस डिस्पेंसरी में जो मेडिसिन होगा उस मेडिसिन को क्या किया जाएगा, उस मेडिसिन को कंज्यूम किया जाएगा। मान लो किसी डिस्पेंसरी में चार लाख रुपए की मेडिसिन है और ये मेडिसिन जो है चार लाख रुपए का, उसमें से कुछ मेडिसिन तो बांटेंगे लोगों को, जिनको दवाई की जरूरत होगी उनको देंगे। तो ये आपका कहलाता है क्लास मटेरियल कंज्यूम। मान लो किसी स्पोर्ट एकेडमी में बहुत सारे स्पोर्ट मटेरियल है, किसी स्पोर्ट एकेडमी में बहुत सारे स्पोर्ट मटेरियल है, तो वो सारे के सारे स्पोर्ट मटेरियल में से कुछ तो यूज होगा, कुछ कंज्यूम होगा। लाइब्रेरी है, लाइब्रेरी के अंदर भी चीजें होती हैं क्लास, तो वो सारी चीजें यूज होंगी, कंज्यूम होंगी, उसको बोलते हैं मटेरियल कंज्यूम। तो मटेरियल कंज्यूम आपको कहाँ भेजना है क्लास? सबसे पहली बात, अगर मटेरियल कंज्यूम निकालेंगे तो हमारा खर्चा है इनकम एंड एक्सपेंडिचर अकाउंट में जाएगा, किस साइड? डेबिट साइड। ध्यान रखना, मटेरियल कंज्यूम हमारे लिए खर्चा है तो वो इनकम एंड एक्सपेंडिचर अकाउंट में डेबिट साइड जाएगा। Material consume is debited to income and expenditure account. जब आप इनकम एक्सपेंडिचर अकाउंट बनाओगे तो उसमें आपने मटेरियल कंज्यूम को कहां भेज देना है? डेबिट साइड भेज देना है। क्लियर है यहां तक? अब इसके बाद समझो मटेरियल कंज्यूम कहां जाएगा, इनकम एंड एक्सपेंडिचर अकाउंट में डेबिट साइड। अब इसका फॉर्मूला क्या है, इसका फॉर्मूला क्या है, देखो सब लोग पहले समझ लो, ठीक है, सब लोग पहले समझ लो उसके बाद, ठीक है, सब लोग पहले समझ लो उसके बाद देखना क्लास, सब चीज क्लियर हो जाएगा। ओपनिंग स्टॉक मटेरियल कंज्यूम का जो फॉर्मूला है वो है opening stock plus purchases minus closing stock. ये आ जाएगा क्लास आपका मटेरियल कंज्यूम का फॉर्मूला, यानी कि जो भी मटेरियल आपने कंज्यूम किया है उसका जो फॉर्मूला है वो है opening stock of material, closing stock of material को माइनस करना है, ओपनिंग स्टॉक ऑफ मटेरियल को प्लस करना है, क्लोजिंग स्टॉक ऑफ मटेरियल को माइनस करना है। परचेजेस में दोनों तरह का परचेज यहाँ पे आएगा, कैश परचेज और क्रेडिट परचेज। ध्यान रखना, परचेज का मतलब यहाँ पे दोनों परचेज आएगा, कैश परचेज भी आएगा और क्रेडिट परचेज भी आएगा। तो मटेरियल कंज्यूम को अगर आपको कैलकुलेट करना है तो उसमें कैश परचेज और क्रेडिट परचेज दोनों चीजें आएंगी। आप कैश परचेज और क्रेडिट परचेज दोनों को ऐड करो, आएगा टोटल परचेज, और उसमें से आपने क्या माइनस कर देना है, क्लोजिंग स्टॉक। तो ये आ जाएगा मटेरियल कंज्यूम। क्लियर है? लेकिन if purchases is not given, if purchases is not given, अगर आपको परचेजेस गिवन नहीं है तो आप फॉर्मूला क्या लगाओगे? मान लो आपको परचेज नहीं दे रखा है, आपको परचेजेस नहीं दे रखा है, तो फॉर्मूले क्लास जो फॉर्मूला लगेगा क्लास, अभी सब लोग चैट बंद करके प्लीज समझ लो इसको, आगे बाद में आप लोग क्लास लास्ट में पूछना, पहले मुझे टॉपिक कराने दो। If purchase is not given तो आप क्या करोगे, amount paid for material, amount paid for material, जो भी क्लास मटेरियल के लिए आपने अमाउंट पेड किया है वो, उसमें आपको क्लास तीन चीजें प्लस करनी है और तीन चीजें माइनस करनी है, तीन चीजें प्लस तीन चीजें माइनस, जो आएगा वो क्लास जाएगा इनकम एंड एक्सपेंडिचर अकाउंट में, किस साइड जाएगा, क्रेडिट साइड। तो आपने तीन चीजों को प्लस करना है और तीन चीजों को माइनस करना है। तो प्लस सबसे पहले क्या करोगे आप, ओपनिंग स्टॉक, जो आपको प्लस करना है वो क्या प्लस करना है, ओपनिंग स्टॉक ऑफ मटेरियल, और क्या माइनस करना है, क्लोजिंग स्टॉक। ध्यान से पहले सुनते चले जाओ, बाद में क्लास बोलना कुछ, ठीक है। तो अमाउंट पेड फॉर मटेरियल में आप प्लस क्या करोगे, ओपनिंग स्टॉक, और माइनस क्या करोगे, क्लोजिंग स्टॉक। प्लस करोगे आप creditors at the end, plus करोगे आप क्रेडिटर्स एट द एंड, और माइनस क्या करोगे आप, माइनस करोगे creditors at the beginning. Plus करोगे आप क्रेडिटर्स एट द एंड और माइनस क्या करोगे class, creditors at the beginning. Clear है यहां तक? प्लस करोगे एडवांस एट द बिगिनिंग, जो भी आपने एडवांस पेमेंट दिया स्टॉक के लिए, एडवांस एट द बिगिनिंग को आपने प्लस करना है और एडवांस एट द एंड को आपने माइनस करना है। तो ये आप बड़ा वाला फॉर्मूला कब यूज करोगे, जब आपको टोटल परचेज नहीं दिया रहेगा तब। अगर ये टोटल परचेज नहीं दिया है तो आप ये वाला फॉर्मूला यूज करोगे, total purchase is not given. Examination में क्लास थ्री मार्क्स का क्वेश्चन पूछा गया था। हाँ बिल्कुल क्लोजिंग क्रेडिटर्स लिख सकते हो, कोई इशू नहीं। एट द एंड का मतलब क्लोजिंग क्रेडिटर्स ही होता है, नो इशू। तो आप ध्यान रखना ये फॉर्मूला है मटेरियल कंज्यूम का फॉर्मूला क्या है, ओपनिंग स्टॉक। अगर मान लो शुरू में आपके पास चार लाख का स्टॉक था, आपने दो लाख का और खरीदा, तो होना कितना चाहिए, छह लाख, लेकिन है कितना क्लास, दो लाख, इसका मतलब छह लाख होना चाहिए, दो लाख, इसका मतलब चार लाख का स्टॉक आपने यूज कर लिया। चार लाख का स्टॉक आपने क्या कर लिया क्लास, कंज्यूम कर लिया, या चार लाख का स्टॉक आपने यूज कर लिया। ओके, तो ये वाला फॉर्मूला क्लास लगता है मटेरियल कंज्यूम के लिए। तो I repeat again, अगर आपको परचेजेस गिवन है, कैश परचेज और क्रेडिट परचेज, तो आप ये वाला लगाओगे फॉर्मूला, अदरवाइज क्लास ये वाला फॉर्मूला आप लगाओगे। ओके चलो, तो ये पूरा का क्लास, ये पूरा का पूरा हो गया। Amount paid for material, opening stock plus creditors at the end plus, यानी closing creditors plus advance beginning plus, और इन तीनों का उल्टा जो होगा माइनस होगा। अब हम कुछ क्वेश्चन करते हैं, फटाफट क्लास देख लो। आप जब भी क्वेश्चन करोगे इस तरीके से फॉर्मूला पुट करके ही क्वेश्चन करोगे, डायरेक्टली आप बोर्ड के एग्जामिनेशन में क्वेश्चन नहीं करोगे। आपको सबसे पहले पूरा फॉर्मूला पुट करना है, तब जाके आप क्वेश्चन करोगे। ओके चलो, तो सबसे पहला क्वेश्चन आ जाओ सब लोग। और ये जितने भी क्वेश्चन मैंने लिए हुए हैं ये पास्ट ईयर में कभी ना कभी पेपर में पूछे गए हैं आपको। तो टॉप क्वेश्चन क्लास मैंने लिए हुए हैं, जिन्होंने कर लिया वेरी गुड, और जिन्होंने नहीं किया क्लास वो इसको फटाफट देखते रहो। तो सबसे पहला क्वेश्चन क्या है इसके अंदर, on the basis of information given below calculate the amount of stationery to be debited to income and expenditure account. जो भी स्टेशनरी है वो इनकम एंड एक्सपेंडिचर में कितना जाएगा। बच्चों अगर आप इन्हीं क्वेश्चन को भी कर लोगे तो भी परफेक्ट है। जितने क्वेश्चन मैं अभी करा रहा हूं, अगर आप सिर्फ इन इन क्वेश्चन को भी बना लो तो भी परफेक्ट है। तो जितने क्वेश्चन क्लास ये हैं सारे के सारे, ये सारे क्वेश्चन आप लोगों को बनाने हैं। क्लियर है यहां तक? चलो, यहाँ पे ओपनिंग स्टॉक दे रखा है और क्लोजिंग स्टॉक दे रखा है, ओपनिंग क्रेडिटर दे रखा है और क्लोजिंग क्रेडिटर दे रखा है, लेकिन, लेकिन यहाँ पे जो आपको पूरा स्टेशनरी परचेज दिया हुआ है 47,000 का। तो मैंने क्या कहा था, जब आपको पूरा का पूरा स्टेशनरी परचेज दे रखा है तो आप फॉर्मूला क्या लगाओगे, opening stock plus purchases minus closing stock. क्या लगाओगे बताओ, opening stock plus purchases minus closing stock, opening stock plus purchases minus closing stock, खत्म। ये सोचो एग्जामिनेशन में क्लास क्वेश्चन पूछा गया 3 नंबर का, और एक बार नहीं कई बार क्वेश्चन पूछा गया। सॉल्व करके क्लास आंसर कितना है फटाफट लिख देते हैं। तो हमारा आंसर आ गया 49,000। अब बच्चे मुझसे पूछते हैं सर आपने क्रेडिटर्स को तो कहीं यूज ही नहीं किया, तो स्टूडेंट्स हम क्रेडिटर्स को क्यों यूज करेंगे जब हमको पूरा का पूरा परचेज दे रखा है। तो, तो अगर परचेजेस गिवन है तो क्रेडिटर्स को यूज नहीं करना। क्लास जो भी मैं क्वेश्चन करा रहा हूं बाकी सब दिमाग से निकाल दो, सिर्फ इन इन टॉपिक्स को खत्म करो। ऐसे ही 15 के 15 टॉपिक मैं खत्म करा दूंगा आपको 10-12 दिन के अंदर ही, लेकिन आपको ये क्वेश्चन बनाने हैं। अगर आपको और स्ट्रांग होना है तो और क्वेश्चंस बनाओ और एक्स्ट्रा क्वेश्चंस बनाओ, बट इन सारे क्वेश्चंस को बनाओ, आप अपनी किताब से उठाओ क्वेश्चन अलग-अलग बनाओ। और मैंने कोशिश की है सारे अच्छे क्वेश्चंस को यहाँ कवर करने की, अटेम्प्ट करके आना है। अब बोर्ड के एग्जामिनेशन में डायरेक्टली ऐसे लिख के मत आना, उसमें आपको फॉर्मूला पहले लिखना है फिर आपने आंसर लिखना है। पता है ना क्लास आपको कि जब 3-4 नंबर का है तो क्यों लापरवाही करें। ओके चलो अब दूसरा क्वेश्चन, अब ये रहा दूसरा क्वेश्चन क्लास, ये मैं लिख देता हूं, ये रहा सेकंड क्वेश्चन। आ जाओ सब लोग जरा पढ़ते हैं क्या लिखा है। सबसे पहले क्वेश्चन पढ़ो प्लीज, क्वेश्चन को ढंग से पढ़ो। From the following information of not for profit organisation show sport material item in income and expenditure account for the year ended 31st March 2018 and balance sheet as on. देखो आपको ये बताना है कि बैलेंस शीट में क्या-क्या जाएगा और इनकम एंड एक्सपेंडिचर में क्या-क्या जाएगा, आपको ये सारी चीजें बतानी है। क्लियर है? फॉर्मेट में करो, कोई इशू नहीं, जितना सुंदर आप प्रेजेंटेशन दे सकते हो दो। मैं आपको लास्ट में बताऊंगा भी कि आपको प्रेजेंटेशन कैसे इंप्रूव करनी है। क्लियर है क्लास? यहां तक हर क्वेश्चन को छेड़ना है, अधिक हद तक जहां हमारी लिमिटेशन है वहां तक जाके क्लास हमें रुकना है। अच्छा एक चीज देखो, इस पूरे क्वेश्चन में क्या कहीं भी आपको परचेजेस गिवन है? नहीं है। यहां कह रहा है there is no cash purchase, कोई भी कैश परचेज नहीं है, पर क्रेडिट परचेज क्या आपको गिवन है? मेरा पहला सवाल, क्या आपको इस क्वेश्चन में क्रेडिट परचेज गिवन है क्या? नहीं है। अगर सर क्रेडिट परचेज नहीं गिवन है तो हम बड़ा वाला फॉर्मेट लगाएंगे, वही फॉर्मेट क्या, ओपनिंग स्टॉक प्लस करेंगे अमाउंट पेड में, क्लोजिंग स्टॉक माइनस करेंगे, क्लोजिंग क्रेडिटर प्लस करेंगे, ओपनिंग क्रेडिटर माइनस करेंगे, एडवांस ओपनिंग प्लस करेंगे, एडवांस एंड माइनस करेंगे। कुछ हो ना हो ये क्वेश्चन आपको आने चाहिए। दोबारा आप इन क्वेश्चन को घर पे जरूर बनाओगे। क्लियर है यहां तक? Very good. क्रेडिटर आपको, आ, मतलब कि आपको ये जो पेमेंट है वो नहीं दिया गया है, ओके। तो आप क्या करोगे पता है ना फॉर्मेट आपको बताओ क्या था फॉर्मेट, अमाउंट पेड फॉर्मेट में रख देना। मैं तो क्लास शॉर्ट में ही करा रहा हूं आपको, आप फॉर्मेट में प्रेजेंटेशन देके करना। क्लियर है? अगर मैं पूरा करूंगा क्वेश्चन नहीं दिखेगा फिर आपको। अमाउंट पेड कितना है क्लास? एक लाख बीस हजार। मैं तीन चीजों को प्लस करूंगा, बताओ ओपनिंग स्टॉक कितने का है? ओपनिंग स्टॉक है दो हजार दो सौ का, और मुझे माइनस क्या करना है? क्लोजिंग स्टॉक, वो कितना है? पांच हजार आठ सौ। माइनस को मैं लिख रहा हूं ब्रैकेट में। क्रेडिटर जो है वो आपको एंड का दिया हुआ है नौ हजार दो सौ, ठीक है, लिख देना जो जो चीज आप कर रहे हो। और ओपनिंग का कितना दिया हुआ है क्रेडिटर? सात हजार आठ सौ, ठीक है। और एडवांस जो है वो ओपनिंग का कितना दिया हुआ है? पंद्रह हजार प्लस, और क्लोजिंग का पच्चीस हजार माइनस। लो आ गया आंसर। तो हम फटाफट देख लेते हैं, आप लोग जल्दी से कैलकुलेशन अपने आप करना है, कैलकुलेशन में बिल्कुल भी चीटिंग नहीं करना है। तो हम सॉल्व करते हैं क्लास। जिन बच्चों ने पहले से कर रखा है वो देख लो कि आपका आंसर एग्जैक्ट ये आ रहा है कि नहीं आ रहा। One lakh seven thousand eight hundred, one lakh seven thousand, I fast one lakh seven thousand eight hundred होगा।
One lakh seven thousand eight hundred. Class देखो, जो बच्चे जानते हैं पहले से कैलकुलेशन कर रहे हैं वो तो सब ठीक है, जिनको नहीं आता है मैं उन्हीं लोगों के लिए स्पेशल मेहनत कर रहा हूँ। मैं दोबारा समझा देता हूँ, दिया आपको अच्छे से समझ लो। क्लास अगर आपको परचेज नहीं गिवन है तो आपको ये वाला फॉर्मूला लगाना है, इस फॉर्मूले को आप अच्छे से लर्न कर लो। अगर आपको परचेज नहीं गिवन है तो आपको ये वाला फॉर्मूला लगाना है। व्हाट्सएप ग्रुप में मैंने क्लास इसका स्क्रीनशॉट भेज दिया है, ये वाला फॉर्मूला आपको यूज करना है अगर आपको फॉर्मूला नहीं दिया है, अगर आपको परचेज नहीं दिया है तो। तो बस मैंने क्या किया, इसी फॉर्मूले को पुट किया और आंसर निकाल दिया। चेक करो, इसी फॉर्मूले को पुट करके मैंने आंसर को कैलकुलेट कर दिया। तो बस ओपनिंग ये सब चीज दे रखा है लाइन बाय लाइन, कुछ अलग नहीं है, सब लाइन बाय लाइन दे रखा है। बस मैंने फॉर्मूले में ऐड कर दिया और आ गया आंसर एक लाख सात हजार आठ सौ। ओके चलो देखो, मैं आपको ज्यादा क्वेश्चन करा रहा हूं तो आप लोग प्लीज अच्छे से जरा पहली वाली बार में समझते चलो। वेरी गुड। अब आते हैं थर्ड क्वेश्चन पे। मेरा पहला सवाल, क्या इसमें आपको परचेज दिया हुआ है? चेक करो प्लीज। क्या थर्ड क्वेश्चन में आपको टोटल परचेज दिया हुआ है क्या? बच्चे बोलेंगे सर कैश परचेज दिया है, पर क्या टोटल परचेज दिया है? नहीं। अब कुछ बच्चे बोलेंगे कि सर क्या पता सारा ही कैश परचेज हो। तो मेरे बच्चे अगर सारा कैश परचेज होता इस क्वेश्चन में तो क्रेडिटर की इंफॉर्मेशन क्यों होती? खुद सोचो, अगर सारा ही नगद था तो क्रेडिटर तो होना ही नहीं चाहिए। तो इसमें छोटा वाला फॉर्मूला लगाएंगे या बड़ा वाला फॉर्मूला लगाएंगे? तो क्लास हम बड़ा वाला फॉर्मूला लगाएंगे। तो फॉर्मूला क्या है बताओ जरा। फॉर्मूला तो वही है अपना, फॉर्मूला क्या है बताओ जरा। फॉर्मूला है, आप सबसे पहले अमाउंट पेड, तो आप एक करके मैं कट कर रहा हूं, ये रहा अमाउंट पेड टू क्रेडिटर्स, कितना अमाउंट पे किया है? नाइन्टी वन थाउजेंड, ठीक है। अमाउंट पेड कितना है? Ninety one thousand plus cash purchase में भी कुछ अमाउंट पे किया होगा, वो कितना है क्लास? फोर्टी थाउजेंड। तो अमाउंट पेड जो हमने टोटल हमारी जेब से जो पैसा गया है नाइन्टी, बहुत बढ़िया क्वेश्चन है, प्लीज लापरवाही नहीं करना। और तो हमको ऐड करके कितना आ गया? One lakh thirty one thousand. तो जो अमाउंट पेड है वो नाइन्टी वन थाउजेंड है और कैश परचेज के लिए अमाउंट पे किया चालीस हजार, टोटल आ गया amount paid one lakh thirty one lakh. Class ये टू का सॉल्यूशन देख लो, ये रहा क्लास टू का सॉल्यूशन ऊपर, ये देख लो क्वेश्चन नंबर टू का सॉल्यूशन देख लो, मैंने ग्रुप में भी भेज दिया है, आप वहां से भी जाके टू का सॉल्यूशन देख सकते हो। क्लियर है? बट आज इसे खत्म करके सोना है किसी भी कीमत पे, ध्यान रखना, आज किसी भी कीमत पे इसको खत्म करके सोना है, किसी भी कीमत पे। ये टॉपिक आज आपको फिनिश कर देना है, मैंने ग्रुप में भेज दिया, लिख लेना।
ओके, तो चलो ये हो गया क्वेश्चन आप लोगों का, वेरी गुड। अब आते हैं क्लास थर्ड पॉइंट पे। इसमें तो स्पोर्ट मटेरियल जो है उसमें आपने अमाउंट पेड जो है वो कितना है, वन लाख थर्टी थाउजेंड। जो क्लास हाँ बिल्कुल मिल जाएगा, दे रखा है ऑलरेडी, एक्टिव रहा करो, मैंने ऑलरेडी आपको इसका दे रखा है। तो one lakh thirty thirty one thousand का अमाउंट पेड है। इसमें आपको क्या करना है, तीन चीजें ऐड करनी है, तीन चीजें माइनस, लेकिन इसमें एडवांस का कुछ दिया नहीं है। तो सबसे पहले प्लस क्या करना है आपने, ओपनिंग स्टॉक। तो सबसे पहले देखो क्लास, ये जो ईयर है इकतीस मार्च अट्ठारह है, तो अगर इकतीस मार्च अट्ठारह है तो ये क्लोजिंग है, तो एक चार सत्रह कह लो या फिर इकतीस मार्च सत्रह कह लो, ध्यान रखना बात बराबर है, वो ओपनिंग है, ठीक है। तो इकतीस मार्च सत्रह का जो स्टॉक है वो ओपनिंग स्टॉक है, तो ओपनिंग स्टॉक कितने का है इसमें, पचास हजार। और जो क्लोजिंग स्टॉक है इकतीस मार्च अट्ठारह का, वो आपने माइनस करना है, तो क्लोजिंग स्टॉक कितना माइनस कर दोगे आप, पचपन हजार क्लोजिंग स्टॉक माइनस कर दोगे। क्रेडिटर एट द एंड उसको आपने प्लस करना है, क्रेडिटर एट द एंड पैंतालीस हजार और माइनस करना है क्रेडिटर एट द बिगनिंग सैंतीस हजार। इसके अलावा सुन लो, यही पॉइंट की वजह से मैं क्वेश्चन करा, करा रहा हूं। इसके अलावा इसमें साफ साफ लिखा है कुछ चीज बेचा भी है। अरे सीधी सी बात है, अगर आपने बेचा है तो माइनस होगा, परचेज प्लस होता है। फॉर्मूला क्या है, opening stock plus purchases minus closing stock. तो इसमें बेचा है तो बेचा है तो माइनस करेंगे। अब सवाल यह है सर पचास की चीज को साठ में बेचा है, पचास की चीज को साठ में बेचा है, भाई तुम्हारा सामान तो पचास ही गया ना, तो पचास माइनस करेंगे। तुम्हारा सामान जो गया है वो तो पचास हजार का ही गया हुआ है, तो हम पचास हजार ही माइनस करेंगे। क्लियर है? तो थर्ड का हम आंसर चेक कर लेते हैं। आप लोग भी फटाफट आंसर मुझे बता दो कितना आ रहा है, क्या आप लोगों का सही आ रहा था। One lakh thirty one thousand, fifty thousand, forty five thousand minus करेंगे फिफ्टी फाइव थाउजेंड, माइनस करेंगे थर्टी सेवन। कॉस्ट को माइनस करना होता है, ध्यान रखना, क्या माइनस करना होता है, कॉस्ट को। पचास की चीज कितने में बेची है, साठ में, सबका सही है। पचास की चीज बेची कितने में है, साठ में, तो हमको पचास माइनस करना है, साठ नहीं। अच्छा, अगर पचास की चीज चालीस में बेची होती, पचास की चीज जो है वो अगर चालीस में अगर क्लास बेचा होता, अगर पचास का चीज जो है वो चालीस में अगर बेचा होता तो भी हम क्या करते, पचास ही माइनस करते। कहने का मतलब ये है कि हम लोगों को जो माइनस करना है इसमें, वो हम लोगों को माइनस करना है जो कॉस्ट है। हमें सिर्फ क्या माइनस करना है क्लास, कॉस्ट को माइनस करना है। क्लियर है यहाँ तक? चालीस लेस नहीं करते हम, सिर्फ कॉस्ट को माइनस करेंगे जो बुक वैल्यू है, उसे बेचा कितने में है इस चीज से लेना देना नहीं है। क्लियर है क्लास यहाँ तक? हाँ, सेल लिखेंगे ना, ये रहा सेल को मैंने माइनस कर दिया, sale of sport material minus, purchase plus होता है तो सेल क्या करोगे माइनस। तो ये अधिक से अधिक कॉम्प्लिकेटेड क्वेश्चन बनता तो ये बन सकता था। तो यहाँ पे आपका मटेरियल कंज्यूम पूरा खत्म हो गया। मैं रिपीट कर देता हूँ क्लास, यहाँ पे आपके लिए फॉर्मेट।
अगर कोई सेल है तो सेल की कॉस्ट को माइनस करेंगे। कॉस्ट मतलब क्लास जो उसकी बुक वैल्यू है वो हम क्या कर देंगे, माइनस कर देंगे। तो क्लास ये था मटेरियल कंज्यूम। मैंने क्लास पहले भी एनपीओ के पार्ट में बता रखा है, फोर्थ पार्ट में मटेरियल कंज्यूम कैसे निकालना है। आज मैंने कुछ और क्वेश्चंस को लेकर आपका रिवीजन करा दिया। अब आते हैं क्लास सब्सक्रिप्शन के ऊपर, सब लोग ध्यान से सुनो। नेक्स्ट है सब्सक्रिप्शन। ये तो क्लियर हो गया क्लास सबको, कंज्यूमेबल आइटम क्लियर हो गया सबको। चलो अब हम आते हैं क्लास फॉर्मूला आप अच्छे से क्लियर कर लेना। अब हम इसकी क्लास आते हैं टॉपिक पे, दूसरा topic calculation of subscription, second topic जो है, अभी समझना अच्छे से, सब अच्छे से समझ लो क्लास, चैट बंद करो अभी समझो सब लोग, इसीलिए तो नहीं समझ पाते आप, आप पहले पूरा समझ लो फिर बोलो। Calculation of subscription to be credited, to be credited to income and expenditure account, कि इनकम एंड एक्सपेंडिचर अकाउंट में जो सब्सक्रिप्शन है, इनकम एंड एक्सपेंडिचर अकाउंट में जो सब्सक्रिप्शन है वो सब्सक्रिप्शन हम कितना लिखेंगे इनकम एंड एक्सपेंडिचर अकाउंट में। अच्छा क्वेश्चन नंबर टू का बैलेंस शीट बोल रहे हो, मैं आपको दिखा देता हूँ क्लास एक बार, आप लोगों का डाउट आ रहा है, सब लोग जरा देख लो। क्वेश्चन नंबर टू में ना बैलेंस शीट नहीं बनाना है, बस आपको ये बताना है कि ये कहाँ कहाँ पे जाएगा बैलेंस शीट। सुनो, ओपनिंग स्टॉक कहाँ जाएगा, असेट में, ठीक है, और क्रेडिटर कहाँ जाएगा, creditors for support material liability में, और एडवांस भी कहाँ जाएगा, असेट में। खत्म बात। ये ओपनिंग वाला ओपनिंग बैलेंस शीट में और क्लोजिंग वाला क्लोजिंग बैलेंस शीट में। तो आपने बैलेंस शीट नहीं बनाना, बस इन आइटम को रिप्रेजेंट करना है कि आइटम कहाँ कहाँ पे जाएगा। वैसे बोर्ड के एग्जामिनेशन में मुश्किल पूछेगा, और पूछेगा भी तो क्या मुश्किल है भाई, क्या दिक्कत है, असेट जो असेट में भेज देना, लायबिलिटी लायबिलिटी में लिखा तो है, ये लिखा तो है भाई कि बैलेंस शीट में कहाँ कहाँ पे चीजें जाएँगी। वही क्वेश्चन है क्लास की बैलेंस शीट में आपने कहाँ कहाँ भेजना है। फॉर्मेट कुछ नहीं है क्लास, आप लिख देना। आप एक ऐसा काम करना, अगर फॉर्मेट की बात है तो ये रहा class opening balance sheet, balance sheet का फॉर्मेट तो पता ही है आपको, और ये रहा closing balance sheet. Okay, stock यहाँ लिख देना, ओपनिंग स्टॉक, क्लोजिंग स्टॉक यहाँ लिख देना, और क्रेडिटर यहाँ पे, क्रेडिटर यहाँ पे, एडवांस यहाँ पे, एडवांस यहाँ पे, बस ये तीन तीन छह चीजें भेज देना जहाँ क्वेश्चन में जाएगा। क्लियर है यहाँ तक? चलो ये क्लास सफिशिएंट है, ये सफिशिएंट है क्लास जो मैं करा रहा हूँ बिल्कुल परफेक्ट है, डोंट वरी, क्लियर हो जाएगा इससे आपका। और एक्स्ट्रा क्वेश्चन बनाने हैं क्लास वो बाद में करवा दूँगा, बट अभी इस टॉपिक को क्लियर करते हैं उसके बाद।
तो आपकी किताब में अब आप मटेरियल कंज्यूम का यकीन मानो जितने भी क्वेश्चन उन्हें बना लो, आज की रात तभी खत्म होगी जब मटेरियल कंजप्शन और सब्सक्रिप्शन दोनों कंप्लीट होगा। किसी भी कीमत में दोनों को कंप्लीट करना है आज, मटेरियल कंज्यूम और सब्सक्रिप्शन। ओके, चलो अगला टॉपिक देखते हैं। अब अब हम देखते हैं क्लास की सब्सक्रिप्शन जो है वो कितना क्रिएट होगा। मैं सबसे पहली बात समझा दूं, एनपीओ के अंदर मेंबर होते हैं और हर मेंबर को कुछ ना कुछ अमाउंट हर पर्टिकुलर पीरियड में, हर महीने, हर तीन महीने, हर छह महीने, हर साल पर्टिकुलर अमाउंट ऑफ सब्सक्रिप्शन देना पड़ता है, चंदा देना पड़ता है, ताकि एनपीओ की एक्टिविटीज को अच्छे से चला सके। उसी को हम लोग क्या बोलते हैं क्लास, उसी चीज को हम लोग बोलते हैं amount of subscription. Amount of subscription कहते हैं। जो सब्सक्रिप्शन आपका इनकम एंड एक्सपेंडिचर अकाउंट में किस साइड जाएगा क्लास, ये सब्सक्रिप्शन आपका इनकम एंड एक्सपेंडिचर अकाउंट में क्रेडिट साइड जाएगा। तो इसका फॉर्मेट क्या होता है क्लास, समझ लो इसका फॉर्मेट क्या है। अमाउंट पेड, सॉरी यहाँ पे रिसीव होगा, amount received, amount received, clear है क्लास, अमाउंट रिसीव। इसमें भी दो चीजें प्लस करते हैं, दो चीजें माइनस। इसमें हम दो चीजों को प्लस करते हैं और दो चीजों को माइनस करते हैं। अमाउंट रिसीव्ड में, amount received during the year, साल भर में amount received during the year, उसमें हम दो चीजों को प्लस करते हैं और दो चीजों को माइनस करते हैं। तो क्या क्या प्लस करते हैं, क्या क्या माइनस करते हैं, सेम वही जो मटेरियल कंज्यूम में हम लोगों ने किया, सेम वही प्लस वही माइनस। क्लियर है यहां तक? तो क्या क्या प्लस करेंगे बताओ। सबसे पहले प्लस करेंगे outstanding at the end, outstanding at the end, ध्यान रखना आउटस्टैंडिंग एट the end का मतलब क्या है, टोटल आपका आउटस्टैंडिंग ऑन the date कितना है, यानी कि इस साल के एंड तक, इस साल के एंड तक आपका टोटल आउटस्टैंडिंग कितना है। क्लियर है यहां तक? Very good. Outstanding at the end कितना है, और माइनस क्या करना है, outstanding at the beginning. Class outstanding at the beginning का मतलब क्या है, प्रीवियस ईयर आउटस्टैंडिंग अमाउंट, पिछले साल का जो भी आपका आउटस्टैंडिंग था वो आपने माइनस करना है। यानी कि आपको ये माइनस नहीं करना है कितना मिला है, पिछले साल कितना आउटस्टैंडिंग था, पिछले साल कितना आउटस्टैंडिंग था वो क्लास आपको क्या कर देना माइनस, और इस साल के एंड तक टोटल कितना आउटस्टैंडिंग है। सर टोटल मतलब, टोटल मतलब पिछले साल का कितना आउटस्टैंडिंग है अभी भी, और इस साल का कितना आउटस्टैंडिंग है, टोटल ऐड करके टोटल आ जाएगा आउटस्टैंडिंग। और माइन, और एक चीज और प्लस करेंगे क्या, एडवांस बिगिनिंग, इसमें तो कोई दिक्कत ही नहीं है, अगले साल के लिए आपका एडवांस है। और या फिर class advance at the end जो है Advance at beginning plus होगा, एडवांस एट द एंड क्या होगा? माइनस। बस यही फॉर्मेट आपको बनाना है। ये बन गया क्लास आपका सब्सक्रिप्शन, जो इनकम एंड एक्सपेंडिचर अकाउंट में किस साइड क्लास जाएगा? Credit side. सब्सक्रिप्शन जो है ये इनकम एंड एक्सपेंडिचर अकाउंट में किस साइड जाएगा? क्रेडिट साइड जाएगा। ओके, चलो अब कोई बच्चा कहता है सर सब्सक्रिप्शन अकाउंट सिखा दो। सब्सक्रिप्शन अगर मान लो एग्जामिनेशन में अकाउंट आ गया, वैसे अकाउंट और स्टेटमेंट दोनों एक ही बात है, दोनों से आंसर सेम ही आता है, लेकिन फिर भी अगर एक बार क्लास मान लो अकाउंट आ जाता है तो हम वही करेंगे जो हमने यहाँ पे किया हुआ है। आप सुनते जाना। अच्छा, आपको पैसा मिलेगा तो एंट्री क्या होगी? Cash to subscription. अगर आपको पैसा मिलता है तो एंट्री आप क्या पास करोगे? Cash to subscription. अगर आपके पास पैसा मिलेगा, हाँ बिल्कुल अकाउंट और स्टेटमेंट दोनों में कर सकते हो, मर्जी आपकी, पर अगर क्वेश्चन कहेगा कि आप अकाउंट बनाओ तो बेहतर यही होगा कि आप अकाउंट बना देना, फिर शायद स्टेटमेंट में टीचर एक दो नंबर काट ले, एक आध नंबर काट ले। तो इसीलिए कहता हूं कि अगर क्वेश्चन बोलता है अकाउंट के लिए तो अकाउंट बनाना, अदरवाइज मैं तो हमेशा देखो इसे ही बनाता हूँ। क्वेश्चन कभी कहेगा कि सब्सक्रिप्शन अकाउंट तो मैं सिखा देता हूँ, बहुत सिंपल है। सब्सक्रिप्शन मिलेगा तो कैश टू सब्सक्रिप्शन, तो कैश में सब्सक्रिप्शन, कैश में टू सब्सक्रिप्शन, सब्सक्रिप्शन में बाई कैश, ये अमाउंट रिसीव हो गया। क्लियर है यहाँ तक? सब्सक्रिप्शन हमारे लिए इनकम है, और अगर इनकम आउटस्टैंडिंग हमारे लिए असेट होता है, टू आउटस्टैंडिंग बिगिनिंग, तो ये डेबिट साइड बैलेंस आएगा, by outstanding at the end, to outstanding beginning, और, और एडवांस हमारे लिए लाइबिलिटी है, बाई एडवांस बिगिनिंग, और इधर आएगा opposite side to advance end. Clear है यहाँ तक? तो जब आप इन सब चीजों को लिख दोगे, इन सब चीजों को आप लिख दोगे तो जो यहां पर बैलेंस आएगा ये कहां जाएगा? To income and expenditure account. अगर सब्सक्रिप्शन में आपने लिखा है टू इनकम एंड एक्सपेंडिचर, तो इनकम एंड एक्सपेंडिचर में क्या लिखोगे आप? बाय सब्सक्रिप्शन, तो सॉरी बाय सब्सक्रिप्शन, हाँ, तो यानी कि आपके इनकम एंड एक्सपेंडिचर में क्रेडिट साइड इनकम चला जाएगा। अच्छा देखो, आप स्टेटमेंट देखो और फॉर्मेट देखो, कोई भी अंतर नहीं है इसमें। अमाउंट रिसीव में आउटस्टैंडिंग एंड प्लस करना, एडवांस बिगिनिंग प्लस किया आपने, यहां भी देखो वही किया, अमाउंट रिसीव में आउटस्टैंडिंग एंड प्लस किया, एडवांस बिगिनिंग प्लस किया, जो अपोजिट साइड है उसको आप माइनस करोगे तो आउटस्टैंडिंग बिगिनिंग माइनस किया, एडवांस एंड माइनस किया, जो बैलेंस बचा वो कहाँ जाएगा? वो जाएगा इनकम एंड एक्सपेंडिचर अकाउंट में, किस साइड? क्रेडिट साइड। वो जाएगा इनकम एंड एक्सपेंडिचर अकाउंट में क्रेडिट साइड, क्योंकि ये इनकम है। तो जो आपने किया प्लस वाली सारी चीज क्रेडिट साइड और माइनस वाली जो सारी चीज है वो डेबिट साइड। प्लस वाली जितनी भी चीज है क्लास उनको आपने क्रेडिट साइड लिखना है, और जो माइनस वाली चीजें जितनी भी हैं उनको आपने डेबिट साइड लिखना है। प्लस वाली जितनी भी चीजें हैं वो क्रेडिट, और माइनस वाली जितनी भी चीजें हैं उनको आपने क्लास डेबिट साइड लिखना है। ओके, तो इस तरीके से पूरा का पूरा class subscription credited to income and expenditure account वाला टॉपिक हमारा डन हो गया। अब हम इसे क्लास क्वेश्चन करेंगे। क्लियर है यहाँ तक? हाँ क्लास बिल्कुल, ये आप इधर टोटल वगैरह मत लिखना, ये तो मैंने आपको सिर्फ समझाने के लिए लिखा है। ये जो टोटल वगैरह लिखा है मैंने आपको समझाने के लिए लिखा है बस। आपको तो normally outstanding beginning, outstanding end, advance beginning, advance end लिख के कर देना है। और यही same to same material consume में भी था, बस आउटस्टैंडिंग की जगह क्या लिखा था वहां पे, वहां पे आउटस्टैंडिंग की जगह लिखा था क्रेडिटर। अगर आप मटेरियल कंज्यूम का फॉर्मेट मेरे साथ साथ कॉपी पे लिख रहे हो तो आप देख लो अपनी कॉपी में ऊपर आपने उसमें आ, जो आउटस्टैंडिंग है उसकी जगह बस आपने क्रेडिटर लिखा था और कोई चेंज नहीं है, और बाकी सारा सेम है। फॉर्मेट क्लास सबको क्लियर हो गया अच्छे से? उम्मीद करता हूं क्लास ये फॉर्मेट जो है अच्छे से क्लियर हो गया होगा। हाँ बिल्कुल दोनों सेम है, दोनों में कोई भी अंतर नहीं है, दोनों बिल्कुल क्लास सेम है, उसमें कोई भी डिफरेंस नहीं है। अब हम क्वेश्चन बनाते हैं, सब लोग जरा आ जाओ, अलग अलग क्वेश्चन में रख रखे हैं क्लास, अच्छे अच्छे क्वेश्चंस, सब लोग यहाँ पे आ जाओ। सबसे पहले अपना सिंपल सा क्वेश्चन, क्वेश्चन वन, चलो सब लोग ट्राई करो अपने आप, बिना क्लास इधर उधर की बातें करे, सब लोग फटाफट ट्राई करो। क्लियर है क्लास? वेरी गुड। आप फटाफट जरा इसको सब लोग ट्राई करो, आसान है बिल्कुल, बस आप फोकस करो चीजों पे। कम से कम यार इन क्वेश्चन को जो मैं करा रहा हूं इनको दोबारा बना लेना। क्वेश्चन वन मेरे स्क्रीन पे दिख रहा है, सब लोग जल्दी से ट्राई करो फटाफट, सब लोग ट्राई कर सकते हो इस क्वेश्चन को आराम से। मैं अभी आपको एक क्वेश्चन में सब्सक्रिप्शन अकाउंट बना के भी दूंगा, don't worry. Come on let's try, इसको ट्राई करो जल्दी से। और जिन्होंने पिछले साल का पेपर देखा हो, आप पिछले साल के पेपर में आज ही बना के देख लेना, नहीं बनता है तो पूछना। सब्सक्रिप्शन से क्वेश्चन आया हुआ है और क्वेश्चन क्लास मटेरियल कंजम्पशन से भी आया हुआ है, आप लोग चेक करो। अगर फंड बेस्ड अकाउंटिंग से क्लास क्वेश्चन आता है, आप सेफ रहने के लिए मेरी क्लास जो आ, पार्ट आ, मतलब कि एनपीओ का, एनपीओ का पार्ट टू जो वीडियो है ना, एनपीओ का पार्ट टू, वो जरूर देख लेना, उसमें आपका फंड बेस भी क्लियर हो जाएगा। देखो मैं आप लोगों से एक रिक्वेस्ट करना चाहता हूं, अभी जल्दीबाजी बिल्कुल मत करो, अभी टाइम है आराम से, भगदड़ मत करो। कम से कम जब तक 40 नंबर का सेफ नहीं कर लेते ना, सेफ बिल्कुल 100%, आज 4 नंबर सेफ हुए हैं, ऐसी 10 दिन तक जब तक 40 नंबर सेफ नहीं कर लेते भगदड़ मत करो। 40 नंबर मैं कोशिश करूंगा 8-10 दिन में ही आपके बिल्कुल सेफ करा दूं, और उसके बाद फिर भगदड़ करना कोई इशू नहीं है। ओके, अभी आराम से करो, धीरे धीरे, क्लियर है? तब तक मत सोना जब तक टॉपिक खत्म ना हो जाए, ओके, करके ही सोना। अच्छा आंसर लो बच्चों का, अभी गया हमें भी निकाला ही नहीं है। चलो स्टार्ट करते हैं। Subscription receive during the year, बोलो रिसीव कितना किया है, सब्सक्रिप्शन रिसीव कितना किया है, पचास हजार। आप फॉर्मेट में करना, मैं पूरा सिंपल कर रहा हूँ, क्लियर है? मैं इसमें दो चीजें प्लस करूंगा, दो चीजें माइनस करूंगा। तो क्या क्या प्लस करेंगे? सब्सक्रिप्शन आउटस्टैंडिंग ऑन इतना, तो आउटस्टैंडिंग बिगिनिंग है, सॉरी सॉरी इकतीस मार्च, हाँ जो आपका ईयर है वो इकतीस मार्च उन्नीस है, तो इकतीस मार्च अठारह जो है वो बिगनिंग है, इकतीस मार्च उन्नीस एंड है, तो ये आउटस्टैंडिंग बिगनिंग है। तो आउटस्टैंडिंग बिगनिंग कितना है, पंद्रह हजार, ये मैंने माइनस कर दिया। Advance at the beginning, advance at the beginning तो प्लस होता है, मैंने प्लस कर दिया। एडवांस एट द एंड क्या होता है क्लास, माइनस, ये मैंने माइनस कर दिया। और ये क्या लिखा है, सब लोग प्लीज यहाँ पे ध्यान से सुनो, प्लीज ध्यान से, ध्यान से। आउटस्टैंडिंग ऑन द डेट लिखा है बच्चों। ऑन द डेट का मतलब होता है ये आपका टोटल आउटस्टैंडिंग है इस डेट पर, ऑन मतलब पर, इस डेट पर आपका टोटल आउटस्टैंडिंग जब आपको पैंतीस हजार दे रखा है तो उसके अंदर ही ये पंद्रह हजार इंक्लूड है, हमें उससे कुछ भी नहीं करना है, हमें चाहिए टोटल। हमें क्या चाहिए, टोटल। अब बच्चे बोलेंगे सर अगर टोटल नहीं दिया होगा तो आएगा क्वेश्चन में, डोंट वरी, आगे आएगा, कराऊंगा। तो हम इनको क्लास अगर सॉल्व कर दें तो हमारा भी आंसर आ गया सेवेंटी टू थाउजेंड फाइव हंड्रेड। एक एक क्वेश्चन क्लास रिपीट जरूर करना है, सबका आंसर है क्लास यहाँ पे आएगा। ये इंक्लूड है, इसका कुछ भी नहीं करना है, ध्यान रखना। आउटस्टैंडिंग हमें ऑन द डेट चाहिए और आउटस्टैंडिंग हमको ऑन द डेट दे भी रखा है। हमें आउटस्टैंडिंग ऑन द डेट चाहिए और आउटस्टैंडिंग हमको ऑन द डेट दे रखा है, तो बस फिर हमें कुछ करना ही नहीं है। आउटस्टैंडिंग ऑन द डेट चाहिए क्लास और हमें और कुछ नहीं करना है क्लास। आराम से क्लास आपका ये टॉपिक जो है वो क्लियर हो गया। तो इस तरीके से करना है। लेकिन ये तो बहुत सिंपल क्वेश्चन था और मैं थोड़ा सा टफ क्वेश्चन कराता हूँ। अब मेरी बात सुनना, कई बार होता क्या है, सब्सक्रिप्शन ना इनकम एंड एक्सपेंडिचर अकाउंट के अंदर पूछा जाता है, तो अगर आपको ये नहीं आता तो कम से कम वहां तो कर ही लोगे आप। मतलब अगर आप ये चीज को डायरेक्टली क्वेश्चन ये नहीं आता तो बड़े क्वेश्चन का एक हिस्सा तो बनेगा। और अकाउंट्स में स्टेप वाइज मार्किंग होती है, पर प्लीज ऐसे मत करना, पूरा फॉर्मेट लिख के करना। पता है क्यों? मान लो ये सही है, ये सही है, ये सही है, ये गलत है, तो क्लास आपके तीन में से ढाई नंबर मिल जाएंगे। लेकिन अगर आप एक ही लाइन में शॉर्टकट मार के करोगे तो आपको क्लास पूरे नंबर नहीं मिलेंगे। क्लियर है यहाँ तक? तो ये आपका पूरा का पूरा टॉपिक सब्सक्रिप्शन का ये हो गया आपका क्लियर। आई रिपीट अगेन, सारी चीजें आपको दे रखी है, फॉर्मेट में आपको पुट कर देना है बस। सब्सक्रिप्शन रिसीव कितना दिया हुआ देखो जरा, पचास हजार। आउटस्टैंडिंग आपको बिगनिंग का दिया हुआ पंद्रह हजार, वो माइनस करना है। एडवांस बिगनिंग का सात हजार पाँच सौ वो प्लस करना है। एडवांस एंड पाँच हजार वो माइनस करना है। और आउटस्टैंडिंग एट द एंड पैंतीस हजार वो प्लस कर देना, खत्म। आया क्लास सबको समझ? कुछ भी इसमें डिफरेंट नहीं है। राहुल क्लियर हो गया क्लास आपका? अभी क्लास में बताऊंगा पुष्कर, सारी चीजें क्लियर होंगी आपको, नहीं आएगा तब पूछना। मैं वही टॉपिक आपको कराने जा रहा हूं, अगला वाला क्वेश्चन वही है। चलो ये वाला क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है, आपकी किताब से ही मैंने क्वेश्चन लिया है, बहुत ज्यादा चांस है क्लास ये वाला क्वेश्चन आने का। तो सब लोग जरा आ, बिना क्लास कुछ बोले, कंपार्टमेंट लेवल का ही है ये क्लास, कंपार्टमेंट लेवल का है, don't worry, compartment level का है। लेवल कौन सा क्या है ये मैं बताऊंगा आपको, आपको क्लास मुझे बताना है कि कौन सा क्या लेवल है। सो don't worry, जो मैं करा रहा हूँ वो कंपार्टमेंट लेवल का ही है। धीरे धीरे कराना होता है, सीधे पहले टफ क्वेश्चन पे नहीं आ जाऊंगा मैं, ताकि आप तो चलो अच्छा पढ़ते हो पर बाकी जो कमजोर बच्चे हैं उनका तो फिर हो ही नहीं पाएगा कुछ। सो धीरे धीरे लेवल बढ़ेगा, देखते चले जाओ, टॉप मोस्ट लेवल तक जाएगा, क्वेश्चन और भी हैं आगे, don't worry. चलो सब लोग सेकंड क्वेश्चन पे आ जाओ जल्दी से। क्या लिखा है, सब्सक्रिप्शन रिसीव आपको 89,200 हुआ है। आपको जो सब्सक्रिप्शन मिला है वो 89,200 का आपको सब्सक्रिप्शन मिला है। क्लियर है यहां तक? जिसमें से पिछले साल का 1600 मिला है, इस साल का आपको करंट ईयर का मिला है चौरासी चार सौ और एडवांस जो मिला है 3200। क्लास ये जो हमेशा एडवांस होता है ना, ये एडवांस एट the end है, क्योंकि आपने अगले साल के लिए दिया है, तो आपने एडवांस जो दिया होगा इस साल के एंड में ही तो दिया होगा अगले साल के लिए, तो ये हमेशा एडवांस एट the end होता है। तो कभी भी इस तरीके से तीन पॉइंट में दिया हो तो आखिरी वाला पॉइंट हमेशा एडवांस एट the end होता है। क्लियर है? अब हमें फॉर्मेट में क्या चाहिए, सब लोग सुनना जरा। हमें फॉर्मेट में क्या चाहिए, अमाउंट रिसीव्ड यहाँ पे चाहिए, दो चीजें प्लस करनी है, क्या क्या प्लस करना है, आउटस्टैंडिंग एंड प्लस करना है और एडवांस बिगनिंग प्लस करना है। दो तक सब लोग समझ लो अच्छे से, पहले आउटस्टैंडिंग बिगनिंग को माइनस करना है और एडवांस एंड को माइनस करना है। सब्सक्रिप्शन मिला कितना, 89,200। हमें यह आंसर कैलकुलेट करना है। ओके, हमें अपना आंसर जो है वो कैलकुलेट करना है। ओके रोनित, वेरी गुड। अब सुनो मेरी बात, सब लोग जरा ध्यान से सुनो क्लास, बच्चे आंसर भी निकाल रहे हैं, सब लोग सुनो। इसमें लिखा हुआ है आप लोगों का, इसमें क्या लिखा हुआ है कि जो सब्सक्रिप्शन रिसीव है, जो सब्सक्रिप्शन रिसीव है वो 89,200 है, वो लिख दिया आपने। क्लियर है यहां तक? नीचे लिखा है कि there are 450 members each paying 200 subscription. Class कितने मेंबर हैं? 450 मेंबर हैं। हर मेंबर कितने सब्सक्रिप्शन पे कर रहे हैं? 200 रुपए। There are 450 members each paying annual subscription of rupees 200। तो 450 मेंबर हैं और हर कोई 200 सब्सक्रिप्शन, 200 रुपए जो है सब्सक्रिप्शन वो पे कर रहा है। क्लियर है यहां तक? 450 मेंबर हैं और हर कोई जो सब्सक्रिप्शन पे कर रहा है वो 200 रुपए पे कर रहा है। क्लियर है यहां तक? तो 450 अगर क्लास लोग हैं, हर कोई 200 रुपए पे करेंगे, तो यानी हर साल आपको कितना पैसा मिलना चाहिए? हर साल आपको 90,000 रुपए मिलना चाहिए। क्लियर है क्लास? 450 मेंबर अगर क्लास 200 रुपए आपको पे करते हैं तो हर साल आपको 90,000 रुपए मिलना चाहिए। क्लियर है यहां तक? लेकिन इस साल आपको मिला कितना है? सुनो मेरी बात, हर साल आपको 90,000 मिलना चाहिए, इस साल कितना मिला है?
इस साल का कितना मिला है? चौरासी चार सौ। तो इस साल का आउटस्टैंडिंग मैं क्यों लिख रहा हूं क्लास, ताकि गलती ना हो, ध्यान रखना। चौरासी चार सौ आपको इस साल मिला है, सिर्फ इस साल का आउटस्टैंडिंग पांच हजार छह सौ रुपए, ध्यान रखना। पर सर हमें तो आपने कहा था यहाँ पे टोटल लेने के लिए, ये तो सिर्फ इस साल का है, क्या पता पिछले साल का भी कुछ आउटस्टैंडिंग हो। ऐसा भी तो हो सकता है सर कि पिछले साल का भी कुछ बचा हो, पैसा ना मिला हो, किसी मेंबर ने ना दिया हो। बिल्कुल ऐसा हो सकता है, ऐसा बिल्कुल हो सकता है कि पिछले साल कुछ लोगों ने ना दिया हो। क्लियर है यहां तक? ये जो छप्पन सौ रुपए आउटस्टैंडिंग है ये सिर्फ इस साल का आउटस्टैंडिंग है। क्लियर? आगे बढ़ते हैं। एटीन हंड्रेड जो एरियर है वो क्लास कब है? पिछले साल का, यानी कि आउटस्टैंडिंग बिगनिंग। तो लो मैंने आउटस्टैंडिंग बिगनिंग लिख दिया, कितना? एटीन हंड्रेड। आउटस्टैंडिंग बिगनिंग कितना लिख दिया? Eighteen hundred. Advance at the end देखो ये बत्तीस सौ दे रखा है, एडवांस एट the end बत्तीस सौ दे रखा है, और एडवांस बिगनिंग तो क्वेश्चन में दिया हुआ ही नहीं है। अब बात करते हैं outstanding at the end total कितना आएगा। सुनो मेरी बात, आप मुझे बताओ आपका इस साल का आउटस्टैंडिंग क्लास ओ पिछले साल का आउटस्टैंडिंग था कितना? अठारह सौ। पिछले साल का आउटस्टैंडिंग कितना था? अठारह सौ, जिसमें से पिछले साल का आपको मिल कितना गया? चेक करो, चेक करो, पिछले साल का आउटस्टैंडिंग अठारह सौ था, जिसमें से मिल कितना गया आपको? सोलह सौ। तो इसका मतलब पिछले साल का प्रीवियस ईयर का जो आउटस्टैंडिंग है वो दो सौ रुपए है। बात समझ रहे हो? इस साल का छप्पन सौ, प्रीवियस ईयर का दो सौ, तो आउटस्टैंडिंग कितना आ गया? पांच हजार आठ सौ। तो अब आप सॉल्व करोगे, अगर आपका आंसर अब आ गया तो इसका मतलब आपका जो क्वेश्चन है पूरा सही है। और आंसर तो मुझे शुरू से ही पता था कि नब्बे हजार आएगा, आंसर तो मुझे शुरू से ही पता था नब्बे हजार आएगा। ऐसा इसलिए नब्बे हजार आएगा क्योंकि क्लास आपके पास मेंबर कितने थे? साढ़े चार सौ, हर मेंबर दो सौ रुपये दे रहा है, तो इनकम एंड एक्सपेंडिचर में जो क्रेडिट साइड जाएगा अमाउंट वो नब्बे हजार ही जाएगा। अब बच्चे बोलेंगे क्लास कि सर क्या डायरेक्ट हम नब्बे हजार लिख सकते थे? क्लास बिल्कुल भी नहीं, डायरेक्ट आप बिल्कुल भी नब्बे हजार नहीं लिख सकते, ध्यान रखना, डायरेक्ट नब्बे हजार नहीं लिख सकते, आपको प्रॉपर कैलकुलेशन करनी पड़ेगी और प्रॉपर कैलकुलेशन करने के बाद ही आप नाइन्टी थाउजेंड लिखोगे, प्रॉपर कैलकुलेशन करने के बाद। ओके, चलो अब एक चीज मेरी और सुन लो, क्योंकि कल को अगर आप बैलेंस शीट बनाओगे, कल को मान लो आपको बैलेंस शीट बनाने के लिए आ जाता है, तो आउटस्टैंडिंग सब्सक्रिप्शन आपका असेट है, ध्यान रखना, एडवांस सब्सक्रिप्शन लाइबिलिटी है, आउटस्टैंडिंग असेट है, एडवांस लाइबिलिटी है। बिगनिंग वाला बिगनिंग बैलेंस शीट में जाएगा और एंड वाला एंड की बैलेंस शीट में, क्योंकि आप सबको पता है कि इसमें दो बैलेंस शीट बनती है। तो ये क्लास एक बार, अ, क्लियर हो गया। आउटस्टैंडिंग एट the end में रिपीट करता हूं, देखो आपके कहने पे आउटस्टैंडिंग एट the end कितना है, सुनो मेरी बात, आपको पिछले साल का मिला कितना है? 1600, पिछले साल का था कितना? 1800, और हमको यहाँ लेना होता है पिछले साल का आउटस्टैंडिंग था कितना, तो पिछले साल का 1800 आउटस्टैंडिंग था, 1600 मिल गया, तो इसका मतलब पिछले साल का अभी भी कितना आउटस्टैंडिंग है? 200, और इस साल का आउटस्टैंडिंग 5600। सर कैसे पता चला? देखो आपके 450 मेंबर है, हर साल आपको 90,000 मिलना चाहिए, लेकिन आपको मिला कितना है? 84,400। इसका मतलब 5600 आपका इसी इसी साल का आउटस्टैंडिंग है। देखो आपको मिलना कितना चाहिए? 90,000, मिला कितना है? 84,400, तो इसका मतलब 5600 का जो आउटस्टैंडिंग है वो आपका सिर्फ और सिर्फ इस साल का आउटस्टैंडिंग है। बच्चों ऐसा कभी नहीं हो सकता सिमरदीप, ऐसा कभी नहीं हो सकता कि आपको ज्यादा मिल जाए, वो एडवांस होगा, फिर वो एडवांस की हेडिंग में आ जाएगा। क्लास आप यही तो कहना चाह रहे हो कि सर ऐसा कभी हो सकता है क्या कि ऊपर यहाँ पे 1800 आ जाए और यहाँ 1600 आ जाए? तो मैं बता दूं ऐसा इम्पॉसिबल है, कभी भी ऐसा नहीं हो सकता, जितना है उतना ही आता है, उससे ज्यादा नहीं आ सकता। अगर आप ज्यादा देते हो ना तो वो एडवांस की हेडिंग में चला जाएगा। कुछ लोग ऐसे होते हैं जो ज्यादा देते हैं ना तो ये एडवांस है, समझ रहे हो बात को, और जिन्होंने नहीं दिया था अब दे रहे हैं वो ये है। चलो ये क्वेश्चन क्लियर हो गया। अब ये अपना आखिरी क्वेश्चन है, third question. I request class again कि आप प्लीज इन दोनों, देखो आज पहला टॉपिक मैं करा रहा हूं, ऐसे मैं आपको 15 टॉपिक कराऊंगा क्लास। ऐसा जो है आपको रिवीजन जरूर करना है। आप कोशिश करो यार इन टॉपिक को, देखो मेहनत कर लो, आज नहीं तो कल ये मेहनत करनी ही पड़ेगी। ऐसा नहीं है कि अगले साल पेपर दोगे तो फ्री में पास हो जाओगे, अगले साल आप सब कुछ भूल चुके होगे, आपको और प्रॉब्लम होगी। तो यार इसी बार क्यों नहीं थोड़ा मेहनत कर लेते यार, चाह लो तो क्या नहीं होगा। मैं क्लास जिस हिसाब से मेरी टोन आपको सुनाई दे रही है, मैं कितनी मेहनत आप लोगों के लिए कर रहा हूँ, और मेरी छोड़ो क्लास, मेरा क्या जाएगा, आपने पेरेंट्स के बारे में सोचा यार मेहनत करो प्लीज, सब लोग मेहनत करो। देखो जब क्लास आपका कभी स्कूल में टूर वगैरह होता है तो आपको रात को नींद नहीं आती कि भाई टूर है हम लोग घूमने जाएंगे, आपको नींद नहीं आती। उसी तरीके से आपको मन करेगा ना यार पास होके मुझे दिखाना है, लोगों को गलत साबित करना है, पेरेंट्स के नज़रों में इमेज बनानी है, अपने माँ बाप का सर उठाना है, तो यार प्लीज़ मेहनत करो। आज कोई भी, आज क्यों, मैं हर रात को बोलूँगा इस बात को, जब तक आपका ये टॉपिक पूरा खत्म नहीं होता तब तक नींद नहीं आनी चाहिए। पूरा खत्म करो, सो कल सुबह मैं एक और टॉपिक कराऊंगा आपको, समझ रहे हो बात को। चलो यहां आपको मांगा क्या है क्लास सुन लो सब लोग फटाफट। यहां क्या मांगा है, सब्सक्रिप्शन अकाउंट यहां आपको मांगा हुआ है। तो हम एक काम करते हैं, हम इस क्वेश्चन को दोनों तरीके से करते हैं, अकाउंट बना के भी करते हैं और नॉन अकाउंट बना के भी। पर सब लोग ना क्वेश्चन को पहले बहुत ध्यान से पढ़ो और ध्यान से क्वेश्चन को समझो। क्लियर है यहां तक? ध्यान से समझो।
आपको सब्सक्रिप्शन मिला कितना है बच्चों बताओ जरा, आपको सब्सक्रिप्शन मिला कितना है? दो लाख पंद्रह हजार, जिसमें से पिछले साल का मिला है चार हजार रुपए। और ये क्या बताया था मैंने आपको, advance at the end, advance at the end कितना मिला है? छह हजार, और इस साल का कितना मिला है आपको? दो लाख पांच हजार। सब लोग ध्यान से सुनना। There are 500 member paying annual subscription 500। बच्चों मैं बता दूं आपको आंसर, मैं आंसर देखो बिना देखे ही बता दूंगा, आंसर आ गया, ये आ गया आपका आंसर ढाई लाख रुपए। आप चेक कर लेना अभी थोड़ी देर बाद आपका आंसर जो है ढाई लाख रुपए आ गया। पर सर क्या डायरेक्ट लिख दे? नहीं, पर बच्चों मुझे इतना तो पता चल गया कि मेरा आंसर ढाई लाख आना, आप कैसे भी करके, कैसे भी करके मैं ढाई लाख लिख दूंगा, खत्म बात। थोड़ा बहुत इधर उधर होता भी है तो दिमाग लगा के जुगाड़ लगा के प्लस माइनस करके जैसे भी है मैं ढाई लाख लिख दूंगा। अगर पेपर में अगर छूट जाता है तो बोल रहा हूं, वैसे तो मैं सिखा दूंगा, ढाई लाख ही आएगा। ओके चलो फॉर्मेट क्या था बताओ जरा। सब्सक्रिप्शन रिसीव्ड, बोलो रिसीव कितना किया है? दो लाख पंद्रह हजार। दो चीजें प्लस करेंगे और दो चीजें माइनस करेंगे। बोलो क्या क्या प्लस करेंगे? Outstanding at the end plus करेंगे, आउटस्टैंडिंग बिगिनिंग माइनस करेंगे, advance at the beginning plus करेंगे, advance at the end minus करेंगे। पेपर में अच्छे से सुंदर सुंदर तरीके से राइटिंग बना बना के लिख देना फॉर्मेट, ठीक है। चलो अब आ जाओ जरा इस टॉपिक पे। अगर एक बात बताओ, आपके 500 मेंबर हैं और हर कोई 500 रुपए सब्सक्रिप्शन देगा तो हर साल तुमको ढाई लाख रुपए मिलना चाहिए, है कि नहीं? हर साल तुमको ढाई लाख मिलना चाहिए, लेकिन इस साल कितना मिला है? हर साल तुमको ढाई लाख रुपए मिलना चाहिए, लेकिन इस साल कितना मिला है? दो लाख पांच हजार। यानी कि आउटस्टैंडिंग this year, मैं वही पिछले क्वेश्चन की तरह लिख रहा हूं, ध्यान रखना, हर साल तुमको ढाई लाख मिलना चाहिए, तो आउटस्टैंडिंग सिर्फ इस, इस साल का पैंतालीस हजार है। बोलो है कि नहीं? ढाई लाख आपको हर साल मिलना चाहिए, ढाई लाख आपको मिलना चाहिए, वेरी गुड। और आपको मिला कितना है? दो लाख पांच हजार। तो सिर्फ इस, इस साल का आउटस्टैंडिंग कितना है? पैंतालीस। और इसमें लिखा है आउटस्टैंडिंग फॉर प्रीवियस ईयर, आप लाइन को चेक करो, लिखा है पांच हजार आर स्टिल, स्टिल का मतलब अभी भी आउटस्टैंडिंग है। कितना क्लास? पांच हजार इकतीस मार्च अठारह, यानी पिछले साल का। तो पिछले साल का अभी भी आउटस्टैंडिंग पांच हजार है, यानी कि outstanding at the end total कितना हो गया? पचास हजार। बात समझ में आई? इस क्वेश्चन की लाइन अलग लिखी गई है, इस क्वेश्चन में लिखा है पांच हजार रुपए अभी भी आउटस्टैंडिंग है पिछले साल का, तो पिछले साल का पांच हजार आउटस्टैंडिंग है अभी, समझ रहे हो बात को? और पैंतालीस हजार इस साल का आउटस्टैंडिंग है, तो टोटल कितना हो गया आपका? पचास हजार। अब बच्चों sir advance at the end तो हमको मिला हुआ है छह हजार, ऊपर चेक कर लो, ऊपर चेक करो, एडवांस एट the end कितना है? छह हजार। एडवांस एट द बिगिनिंग तो क्वेश्चन में गिवन ही नहीं है, तो छुपा लिया मैंने इसको। अब सर आउटस्टैंडिंग बिगिनिंग कैसे लिखेंगे? सुनो मेरी बात, मेरी बात सुनो।
आपको पिछले साल का मिल कितना गया? चार हजार। और पिछले साल का अभी भी कितना आउटस्टैंडिंग है? पांच हजार। आपको पिछले साल का मिल कितना गया? चार हजार। और अभी भी कितना पेंडिंग है? पांच हजार। यानी आपका पिछले साल का टोटल जो आउटस्टैंडिंग होगा वो कितना क्लास होगा? वो आपका टोटल जो आउटस्टैंडिंग होगा पिछले साल का वो होगा आपका पांच और चार नौ हजार। तो सॉल्व करके मेरा आ रहा है ढाई लाख। मैंने क्या कहा था? आंसर भी जो आएगा credit side of income and expenditure account, आ गया आंसर ढाई लाख। तो इस तरीके से ये आपका टॉपिक फिनिश हुआ। तो क्लास आप पहले इन क्वेश्चन, इन टॉपिक्स को आराम से समझोगे, फिर भी जिन बच्चों को शुरू से पढ़ना है वो टाइम निकाल सकते हैं, एक्स्ट्रा घर पे पढ़ सकते हैं। एनपीओ का क्लास जो वीडियो है क्लास यहाँ पे एनपीओ की जो मैंने पूरी प्लेलिस्ट बना रखी है उसमें पार्ट वन टू थ्री फोर इन चार पार्ट तक अगर आप कर लेते हो तो यकीन मानो चार नंबर पक्के, इन चार पार्ट को करने में दो घंटा लगेगा। अगर दो घंटे में चार नंबर पक्के हो रहे हैं तो क्या बुराई है। और चार नंबर की अहमियत तो आप सब समझ सकते हो, जिनकी with in four marks compartment आई है वो लोग तो अच्छे से इस बात को समझ समझ सकते हो। चलो अब ये तो मैंने समझा दिया, अब बनाते हैं जरा अकाउंट। अब आते हैं सब्सक्रिप्शन अकाउंट पे। क्लियर है? तो जैसा आपने यहाँ पे लिखा वैसे ही अकाउंट बनाएंगे। लिख लेते हैं हम लोग। एग्जामिनेशन में स्केल से लाइन खींचना ताकि प्रेजेंटेशन सुंदर लगे, टीचर को अच्छा लगे, आपकी कॉपी देख के मन खुश होना चाहिए उसका। क्लियर है? तो यहाँ पे हम क्या लिखेंगे? Particulars, particulars, okay. To outstanding beginning, बोलो आउटस्टैंडिंग बिगिनिंग कितना है बताओ क्लास जरा। आउटस्टैंडिंग बिगिनिंग है नौ हजार रुपए। लिखा तो था, सब कुछ ऊपर लिखा हुआ है, सब कुछ ऊपर लिखा हुआ है। आउटस्टैंडिंग एंड कितना था बच्चों? पचास हजार। आउटस्टैंडिंग एंड कितना है? पचास हजार। और बाई एडवांस बिगनिंग नहीं दिया हुआ है, है ना, एडवांस बिगिनिंग तो दिया हुआ ही नहीं है। To advance at the end कितना है? छह हजार। टोटल कर दो आप। और बाई कैश कितना रिसीव हुआ है सब्सक्रिप्शन शुरू में? शुरू में दो लाख पंद्रह हजार रिसीव हुआ है, दो लाख पंद्रह हजार। तो ये आएगा दो लाख पैंसठ हजार, दो लाख पैंसठ हजार, दो लाख पैंसठ हजार में से ये घटा दोगे तो आ जाएगा दो लाख पचास हजार। और ये बैलेंस कहाँ जाएगा? To income and expenditure account. लो हो गया क्वेश्चन। तो ये थर्ड क्वेश्चन में आपको अकाउंट बनाने के लिए बोलेगा तो आप अकाउंट बना दोगे, और नॉर्मल क्वेश्चन के लिए बोलेगा तो आप नॉर्मल क्वेश्चन बना दोगे। क्लियर है यहाँ तक? तो ये हमने पूरा का पूरा टॉपिक यहाँ पे फिनिश कर लिया, अपना हर एक क्वेश्चन जो है हमने यहाँ पे खत्म कर लिया। क्लियर है यहाँ तक? अब आपको क्लास मैं एक और क्वेश्चन देता हूं और आप लोगों को करके दिखाना है। Are you all ready class? एक क्वेश्चन मैं दूं आपको करने के लिए, आप करके दिखाओगे, ट्राई करोगे?
देखो पिछला क्वेश्चन ही अलग था, पिछले क्वेश्चन को आप पढ़ के देखो, ये लिखा है पाँच हजार अभी भी आउटस्टैंडिंग है, स्टिल, स्टिल एरियर, और पिछले क्वेश्चन में क्या लिखा है अठारह सौ were in arrear for the year ended. तो ये तो आपको सीधा आउटस्टैंडिंग बिगिनिंग दे रखा है कि अठारह सौ है, लेकिन ये कह रहा है कि अभी भी, ये, ये, ये नहीं बता रहा कि <clears throat> पिछले साल का आउटस्टैंडिंग अठारह पाँच सौ है, पाँच हजार है, ये, ये नहीं बता रहा क्लास कि पिछले साल का आउटस्टैंडिंग पाँच हजार है, ये, ये वाला बता रहा है क्लास कि आउटस्टैंडिंग पिछले साल का अभी भी बचा है, इस साल भी नहीं मिला है। आउटस्टैंडिंग एट द एंड पचास हजार, यार ये देखो ना कैलकुलेशन आप, आउटस्टैंडिंग एंड देखो सब लोग क्लास पचास हजार कैसा आया। क्लास आपके पाँच सौ मेंबर हैं, हर साल आपको पाँच सौ रुपये देंगे, तो हर साल तुमको मिलना कितना चाहिए, ढाई लाख रुपए, है ना। और लेकिन आपको इस साल कितना मिला है, दो लाख पाँच हजार, तो यानी कि इस साल का आउटस्टैंडिंग पैंतालीस हजार है और पिछले साल का अभी भी पाँच हजार आउटस्टैंडिंग दिखा रहा है, तो टोटल आउटस्टैंडिंग जो है वो है वो पचास हजार का है। तो total outstanding amount will be fifty thousand. Okay, पैंतालीस हजार इस साल का आउटस्टैंडिंग है, पाँच हजार पिछले साल का आउटस्टैंडिंग है। चलो ये टॉपिक हमारा क्लियर हो गया। नेक्स्ट क्लास में हम एक नए टॉपिक के साथ पढ़ेंगे। इसमें जो भी डाउट दिक्कत है आज रात को बनाओ, नेक्स्ट क्लास मॉर्निंग में इसके डाउट भी ले लूँगा आप लोगों के और सारी चीज क्लियर हो जाएँगी, ठीक है। Good night, all the best, take care. अच्छे से पढ़ जरूर लेना सारे टॉपिक्स को, क्लियर है। नेक्स्ट क्लास में कंटिन्यू करते हैं।